Dcp mix study all students welcome. रसायन विज्ञान के 20 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके साथ आए हैं। All sets exam model paper number second अब स्टार्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? ऑप्शन ए अवक्षेपण, ऑप्शन बी भोजन का पचना, ऑप्शन सी श्वसन, ऑप्शन डी दहन। तो इन सभी में से ऑक्सीकरण नहीं है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी अवक्षेपण, ये सही होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होता है, यह कौन सी अभिक्रिया है? ऑप्शन ए विस्थापन, ऑप्शन बी उदासीनीकरण, ऑप्शन सी संयोजन, ऑप्शन डी अवक्षेपण। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी उदासीनीकरण, ऑक्सीडेशन जिसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। शाक सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? ऑप्शन ए ऊष्माक्षोषी, ऑप्शन बी ऊष्माक्षेपी, ऑप्शन सी प्रतिस्थापन, ऑप्शन डी उभयगामी। तो साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना ये होता है ऑप्शन नंबर बी यानी ऊष्माक्षेपी का उदाहरण बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ऑलमोस्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थियों सभी ध्यान से पढ़ें और याद करें। सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग है, ऑप्शन ए ग्यारह या इलेवन है, ऑप्शन बी बारह है, ऑप्शन सी तेरह है, ऑप्शन डी चौदह है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान ऑप्शन नंबर डी यानी चौदह है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? Option A calcium, option B nickel, option C magnesium, option D potassium. तो ऐसी वह धातु है जो डालने पर तैरने लगता है, जिसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर ए यानी कैल्शियम, जो जल में डालने पर तैरने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक धातु के टुकड़े से पतले तार खींचे जा सकते हैं, यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन ए तन्यता, ऑप्शन बी कठोरता, ऑप्शन सी आघातवर्ध्यता, ऑप्शन डी चालकता। अगर पता हो विद्यार्थी तुरंत हमें कमेंट में बताएं इसका उत्तर क्या होना चाहिए। तो इसमें सही होगा विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर ए यानी तन्यता, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। धातुओं को पीटकर उत्तर बनाना आसान है, आ, यह धातु के किस गुणधर्म को बतलाता है? ऑप्शन ए कठोरता, ऑप्शन बी आघातवर्ध्यता, ऑप्शन सी चालकता, ऑप्शन डी सक्रियता।
तो धातुओं को पीटकर पत्थर बनाना आसान है। आघात वर्ध्यता, इसमें ऑप्शन बी सही होना चाहिए विद्यार्थियों, आघात वर्ध्यता। जी हाँ, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए पारद मिश्र धातु, ऑप्शन बी आयरन मिश्र धातु, ऑप्शन सी अमलगम, ऑप्शन डी जिंक मिश्र धातु। अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे हम कहते हैं ऑप्शन नंबर सी यानी अमलगम। अमलगम सही होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं विद्यार्थियों। निम्नलिखित में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? Option A iodine, option B graphite, option C A और बी दोनों यानी आयोडीन और ग्रेफाइट दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। अधातु में धातुई चमक पाई जाती है तो वो है यानी दोनों में पाई जाती है, आयोडीन ग्रेफाइट दोनों में। हाँ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन एक यौगिक है? Option A ammonia, option B ozone, option C वायु, ऑप्शन डी पारा। तो इसमें एक यौगिक है इन चारों में से, ऑप्शन नंबर ए यानी अमोनिया एक यौगिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। परमाणवीय नाभिक किसने खोजा था? Option A Thomson, option B Rutherford, option C Chadwick, option D John Dalton. तो परमाणुवीय नाभिक हमारा खोजा था ऑप्शन नंबर बी यानी रदरफोर्ड ने। करेक्ट होना चाहिए option B number. Next question पर चलते हैं। एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूलकण के साथ जुड़ा है वो है कौन? Option A Bose, option B Raman, option C Saha, option D Chandrasekhar. तो इसमें सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर ए यानी बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? Option A fermi, option B curie, option C candela, option D इनमें से कोई नहीं। अगर पता हो विद्यार्थी तुरंत कमेंट में बताएं।
तो रेडियो सक्रियता की इकाई होती है ऑप्शन नंबर बी यानी क्यूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए विलार्ड ने, ऑप्शन बी डाल्टन ने, ऑप्शन सी फैराडे ने, ऑप्शन डी रदरफोर्ड ने। तो हमारा अल्फा और बीटा किरणों की खोज किए थे वो हैं ऑप्शन नंबर डी यानी रदरफोर्ड ने। करेक्ट होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला रेडियो आइसोटोप कौन सा है? Option A cobalt sixty, option B sodium twenty four, option C iodine one hundred thirty one, option D इनमें से कोई नहीं, यानी नन ऑफ these. तो इसमें सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर ए यानी कोबाल्ट सिक्सटी सही होना चाहिए, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ऑल क्वेश्चन मोस्ट है विद्यार्थियों, ध्यान से पढ़िएगा। इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? ऑप्शन ए अभिप्रेरण, ऑप्शन बी ऑक्सीकरण, ऑप्शन सी अवकरण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति हमारी कहलाती है ऑक्सीडेशन, जिसे इंग्लिश में ऑक्सीडेशन कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए, ऑक्सीकरण करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हरित गृह गैस है? Option A sulphur dioxide, option B methane, option C carbon dioxide, option D ये सभी। तो इनमें से सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन नंबर डी यानी ये सभी, ये सभी हरित गृह गैस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फास्फोरस प्रचुरता से किसमें पाया जाता है? Option A vitamin, option B protein, option C वसा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। अगर पता हो विद्यार्थी तुरंत कमेंट में बताएं ताकि हमको भी लगे कि हाँ विद्यार्थी भी टैलेंटेड हैं, सभी लोगों को याद भी है। तो फास्फोरस प्रचुरता इसमें पाया जाता है ऑप्शन नंबर बी यानी प्रोटीन में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हीलियम की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए सीले ने, ऑप्शन बी लोकेयर ने, ऑप्शन सी हेनरी केवेंडिश ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो हीलियम की खोज किए थे विद्यार्थियों, इसमें सही होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी लोकेयर ने। इसमें ऑप्शन बी सही होना चाहिए, लोकेयर ने हीलियम की खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
लास्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है। Option A xenon, option B argon, option C helium, option D oxygen. Last question है विद्यार्थियों, अगर पता हो तुरंत कमेंट में बताएं। तो सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली अक्रिय गैस है ऑप्शन नंबर ए यानी जीनॉन। करेक्ट आंसर है विद्यार्थियों। हेलो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, विद्यार्थियों के पास शेयर करें और अंत में सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, प्रणाम।